Hey guys welcome back to my channel. और आज हम बात करने वाले हैं world cricket champion three game आप कैसे खेल सकते हैं, क्योंकि इसको खेलने में लोगों को बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है। तो इस वीडियो को आप पूरा देखिएगा, इस वीडियो में हम पूरे डिटेल में बात करने वाले हैं। और अगर आप ये वीडियो पूरा देख लेते हैं तो गारंटी है कि आप इस गेम को ईजिली खेल पाएंगे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि इसका गेम का इंटरफेस कैसा है और कैसे इसको खेलते हैं। तो जब आप सबसे पहले इस गेम को ओपन करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो हम इंडिया सेलेक्ट कर लेंगे, ओके। और यहाँ पे क्या होगा, कुछ टाइम के लिए यहाँ पे ये सर्वर से कनेक्ट होगा, तो यहाँ पे आपको थोड़ा टाइम वेट करना होगा। उसके बाद से वेट करने के बाद से आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। क्लेम आल कर लीजिएगा और क्लेम आल करने के बाद से आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पे देख लीजिए, फिर से यहाँ पे आप क्लेम कर लीजिएगा या फिर यहाँ पे डायरेक्ट कट कर दीजिएगा। उसके बाद से यहाँ पर इसको भी कट कर लीजिएगा। कट करने के बाद से फिर इसको भी कट कर लीजिएगा और क्विक प्ले पे क्लिक करिएगा। वहाँ पे क्विक प्ले है। उसके बाद से यहाँ पे your team India का है, यहाँ पे आपका इंडिया टीम दिखा रहा है और ओपोनेंट टीम यहाँ पे अफगानिस्तान दिखा रहा है। तो यहाँ पे ये दो टीम आपको दिखाई देगा और नीचे यहाँ पे फिर से सेलेक्ट कर लेना है। और यहाँ ऊपर देखिए दिखा रहा है चूस ओवर, आप कितने ओवर का खेलना चाहते हैं, दो ओवर, पाँच ओवर, दस ओवर, बीस ओवर, तीस ओवर, पचास ओवर। तो बेसिकली हमें दो ही ओवर का खेलना है। और नीचे दिखाता है एक से लेके दस नंबर तक इजी, हार्ड, हार्ड। तो मुझे इजी अभी खेलना है। और यहाँ पे टी शर्ट दिखा रहा है, एक टी शर्ट हमें फ्री दिया जा रहा है और बाकी यहाँ पे आप इजीली ख़रीद सकते हैं जो कि आपको दिखाई दे रहा है। तो हम फ्री वाला ही लेने वाले हैं और आप भी फ्री वाला ही लेकर खेलिएगा। और यहाँ पे आपको ग्राउंड दिखा रहा है, तो हम चेन्नई ही सेलेक्ट कर लेते हैं और ग्रीन पे क्लिक कर देते हैं, क्योंकि अभी हमें सिर्फ सीखना है। और ये वीडियो आप ध्यान से देखिएगा। यहाँ पे हम हिंदी सेलेक्ट कर लेते हैं क्योंकि और भी कोई बहुत सारे इसमें भाषा आपको देखने के लिए मिल रहा है, लेकिन हमें हिंदी ही चाहिए और कोई लैंग्वेज नहीं चाहिए। अब यहाँ पे दिखा रहा है हमारा प्लेइंग इलेवन, ओके। और यहाँ पे हम क्लिक करते हैं नीचे loading ground please wait, okay. तो यहाँ पे आपको थोड़ा सा वेट करना है। उसके बाद से हमारा गेम यहाँ पे स्टार्ट हो जाएगा।
आज सूरज चमक रहा है तो मतलब खिलाड़ियों के चमकने का बढ़िया है समय।
टैप टू कंटिन्यू यहाँ पे हम क्लिक करते हैं, ओके। अब शायद टॉस होगा, उसके बाद से जी हाँ यहाँ पे टॉस होगा।
फास्ट बॉलर्स के द्वारा में पानी आ गया है।
अब देखते हैं टॉस कौन जीतता है। तो हम यहाँ पे हेड रखते हैं अपना, ओके।
इतनी घास है पिच पे, पता नहीं चलता कि ये क्रिकेट की पिच है या बकरियां चलाई जाएंगी।
हम क्लिक कर देते हैं हेड पे
टॉस का समय हो गया है और कप्तान हेड्स it is.
और नीचे सिक्का गिर चुका है। तो फाइनली हम जीत चुके हैं और बैट हम सेलेक्ट करेंगे। जी हाँ, हम बैटिंग करने वाले हैं और इसमें मैं आपको पूरे डिटेल में समझाने वाला हूं कि बैटिंग में क्या-क्या किया जाता है, कैसे six four one two three कैसे रन मारे जाते हैं, क्योंकि रन मारने में ही तो लोगों को प्रॉब्लम हो रहा है।
बल्लेबाजी का निर्णय पिच की बल्लेबाजों के लिए खिलाड़ी नई गेंद आनी चाहिए, कुछ सवाल मिलेंगे, सवालों का जवाब चाहिए।
जैसे यहाँ पे मैं टैप टू कंटिन्यू करता हूँ, यहाँ पे आपको नीचे दिखाई दे रहा होगा।
सलामी जोड़ी ऐसा सब साथ।
और जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा और कौन बॉलर फेंक रहा है, ओके, यहाँ पे दिखा दिया है।
अब चलिए हम आपको बताते हैं कि यहाँ पे आपको क्या करना है। अब देखिए ये बॉलिंग फेंकेगा और आपको कुछ समझ में नहीं आएगा और यहाँ पे बॉलिंग सीधे कीपर के पास चला जाएगा, आपको पता ही नहीं चलेगा कि कैसे इसको प्ले करना है।
सही पड़ा लाइन को, सही पड़ा लेंथ को जाने दिया कीपर का।
तो सबसे पहले यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जो साइड में दिखा रहा है, अगर आप सबसे नीचे हंड्रेड परसेंट रखते हैं तो यहाँ पे आपको ध्यान रखना है, यहाँ पे हंड्रेड परसेंट रखते हैं तो या तो सिक्स फोर जाएगा बहुत अच्छे से, अगर बीच में रखते हैं तो आप इजीली बाउंड्री पार नहीं करा पाएंगे, इस बात का आपको ध्यान रखना है।
सटीक गेंद।
और यहाँ पे जो लेफ्ट राइट दिखा रहा है पाँव के तरफ, इससे अगर आप लेफ्ट राइट करते हैं तो इजीली ये मूवमेंट करेगा। आपको क्या करना है, विकेट कीपर जो यहाँ पे दिखाई दे रहा है स्टंप, इसके सामने बिल्कुल बैटमैन को रखना है, ज़्यादा इधर उधर मत करना है। उसके बाद से लॉफ्ट पे क्लिक करिए, जैसे यहाँ पे आया और लॉफ्ट पे क्लिक करके सिक्स मार दीजिए या फोर मार दीजिए इजीली, जैसे यहाँ पे हमें फोर इजीली मिल जाएगा। अब ये दोनों करने के बाद से आपको ध्यान रखना है कि लॉफ्ट बटन क्लिक करके रखना है और जैसे ही बॉल आए तब लॉफ्ट बटन छोड़ दीजिएगा। इससे फ़ायदा क्या होगा कि जो आपका रन है या फिर सिक्स फोर जाएगा इजीली चला जाएगा अगर आप परफेक्ट शॉट मारते हैं। जैसे यहाँ आप देख लीजिए मैंने पूरा परफेक्ट शॉट मारा है और मुझे ईजिली यहाँ पे फोर मिल गया। तो लॉफ्ट बटन आपको कब छोड़ना है इस बात को आपको समझना होगा। जैसे मैं यहाँ पे टैप टू कंटिन्यू पे क्लिक करता हूँ और, और एक और शॉट मैं आपको मार के दिखाता हूँ। मैंने लेफ्ट पे क्लिक करके रखा हुआ है, अब छोड़ दूंगा। देखो अब ये इजीली सिक्स या फोर मारेगा या फिर दो तीन रन तो हमें इजीली मिल जाएंगे। तो यहाँ पे हमें एक रन इजीली मिल गया।
हाँ और ना में टाइम बढ़िया
मैं चाहूँ तो यहाँ पे दो रन ले सकता था लेकिन मैंने नहीं लिया। तो आपको ये ध्यान रखना है, जैसे मैं लेफ्ट पे क्लिक करके रखा हूँ, देखिए अब जैसे बॉल आएगा लेफ्ट में छोड़ दूंगा, अब ये मारेगा। तो इस बात का अब, अब क्या होता है कि लोगों को लेफ्ट बटन ही समझ में नहीं आ रहा है कि कब हमको छोड़ना है। तो देखिए जैसे ही बॉल आती है, जैसे बॉलर सामने दिखाई दे रहा है वो बॉल छोड़ता है और जैसे यहाँ पे बॉल यहाँ पे ये छोड़ दिया, देखो यहाँ पे अब आपको भी छोड़ देना है।
दोनों हाथ करने की मंशा से आए हैं मैदान पर, रुके के साथ दिया है आराम।
देखा आपने जैसे बॉल वहाँ से छोड़ा फिर लेफ्ट लेफ्ट बटन आपको भी छोड़ देना है। इस बात का आपको ध्यान रखना है।
नहीं, चार
आप अगर लेट करेंगे तो या तो आपकी विकेट गिर जाएगी, अगर आप जल्दी करेंगे फिर भी ये बॉल मिस हो जाएगी या फिर विकेट गिर जाएगा। इस बात का आपको देखना ध्यान रखना है। तो जब भी बॉलर गेंद को छोड़ता है, ये ईजी वाला है, मैं आपको बता दूं कि ये कोई हार्ड वाला लेवल नहीं है, ये अभी ईजी लेवल है तो आपको समझ में आ रहा होगा। लेकिन जैसे ही हार्ड होगा तैसे ही लेफ्ट बटन आपके लिए बहुत ज़्यादा मायने रखने लग जाएगा आपकी टाइमिंग के ऊपर। जैसे यहाँ पे देख लीजिए मैंने टाइमिंग के साथ लेफ्ट बटन पे को छोड़ा और इजीली हमें फोर मिल गया।
चौके के साथ ओवर समाप्त।
तो इस तरह से हमें बहुत सारे इजीली रन मिल जाएंगे। जैसे मैं यहाँ पे देखिए मैंने लेफ्ट बटन पे यहाँ पे क्लिक करके रखा, अगर मैं थोड़ा सा भी लेट करूँगा तो विकेट गिर जाएगा। देखिए यहाँ पे मुझे कैच आउट हो गया हूँ।
अपने शॉट से निराश ज़रूर है क्योंकि पकड़ा गया है कैच और इस इनिंग की पहली विकेट गेंदबाज के नाम।
तो यहाँ पे मैंने बहुत ही जल्दी कर दिया, जैसे मैंने लेफ्ट बटन बॉल आया तो ऐसे मैंने छोड़ दिया लेफ्ट बटन को और शॉट जो मेरा था अच्छे से नहीं लगा है।
बिल्कुल साधारण बल्लेबाजी, गिफ्ट में दे दी अपनी विकेट।
तो इस बात का भी आपको ध्यान रखना है कि लेफ्ट बटन को आपको बहुत लेट से नहीं छोड़ना है, बहुत तेज़ी में नहीं छोड़ना है, इससे आपका wicket पक्का गिरेगा।
अपनी विकेट नहीं गंवानी है यहाँ इनको। फिर just go back to the basics.
तो आपको ध्यान रखना है जब भी बॉल आए पास में तब आपको लेफ्ट बटन छोड़ना है। जैसे यहाँ पे बॉल आ रहा है, मैं लेफ्ट बटन पे क्लिक करके रखता हूँ और बॉल आया, अब मैं छोड़ दूंगा। देखो अब इजीली हमें दो तीन या फोर मिल जाएंगे, अगर बढ़िया शॉट लगता है तो फोर भी मिल जाएंगे। और जैसे अब नेक्स्ट बॉल पे मैं आपको दिखाता हूँ, मैं थोड़ा सा लेट करूँगा या फिर मान लीजिए मैं बहुत ही जल्दी खेलूँगा तो फिर मेरा विकेट गिर जाएगा, मैं अच्छे से सिक्स या फोर नहीं मार पाऊँगा। जैसे यहाँ पे मैंने छोड़ा और देखो मैंने थोड़ा सा या तो लेट कर दिया हूँ, जी हाँ, और यहाँ पे मेरा विकेट इजीली कैच आउट हो गया हूँ।
सुरक्षित हाथ है।
अब मैं आपको यहाँ से मेरा कोई भी विकेट नहीं गिरेगा क्योंकि मैं बिल्कुल परफेक्ट खेलने वाला हूँ। अब छोड़ दूँगा इसको, देखो ये छूट गया, मैंने इसको मारा नहीं, मैं थोड़ा सा लेट हो गया बताने में, ओके कोई दिक्कत वाली बात नहीं है।
बढ़िया खेलने का अंदाज, जाने दिया है गेंद को कीपर के पास। बढ़िया गेंद, कोई रन नहीं।
अब मैं यहाँ से मेरा कोई भी विकेट नहीं गिरेगा और मुझे सिक्स फोर मिलेंगे। लेफ्ट पे क्लिक किया, अब मैं यहाँ पे मारूंगा, देखो और कितना परफेक्ट ये सिक्स जाएगा।
कदमों का बेहतरीन इस्तेमाल और गेंद को भेजा है हवाई यात्रा पर।
तो मैं थोड़ा सा प्रैक्टिस मैंने किया है, आप थोड़ा सा प्रैक्टिस आप भी कर लीजिएगा।
फील्डर भी सिर्फ पीछे मुड़कर देखेंगे। छह रन खाते में।
आपको ऐसा नहीं एक दो ओवर खेलेंगे उसके बाद से आपको लेफ्ट बटन का थोड़ा अंदाज़ा मिल जाएगा कि लेफ्ट बटन कैसे आपको यूज करना है। जी हाँ, आप पहले दूसरे गेम में उतना अच्छे से समझ नहीं आएगा, लेकिन आपको ध्यान रखना है कि लेफ्ट बटन को ही आपको यूज करना है ज़्यादा से ज़्यादा, और आपका टाइमिंग बिल्कुल परफेक्ट होना चाहिए। जैसे ही बॉल छूटता है तब आप लेफ्ट बटन को छोड़िएगा और लेफ्ट बटन को आपको दबा कर ही रखना है। ऐसा नहीं है कि आपको लेफ्ट बटन दबा कर छोड़ देना है। यहाँ पे दबा कर रखा मैंने, देखिए ग्रीन हुआ है, ग्रीन नहीं येलो हुआ है। अब मैं जैसे बॉल आया तब मैं छोड़ता हूँ, उसके बाद से मुझे ये भी फोर ही मिल जाएगा ईजिली। यहाँ पे देख लो, दो बालों पर मैंने एक सिक्स और एक फोर मार दिया।
ओवर की आखिरी गेंद लेकर गई है चौका।
मैं चाहूँ तो यहाँ पे छः बाल पे छः सिक्स मार सकता हूँ ईजिली, क्योंकि ईजी वाले लेवल में मैंने छः बाल पे छः सिक्स भी मारे हैं।
ओवर की समाप्ति। Now over to the next bowler. है स्पिन के इंट्रोडक्शन का शुरुआत कर रहे हैं ऑफ स्पिनर के साथ।
अब यहाँ पे हम बात करते हैं, देखिए अब क्या होगा, यहाँ पे हम बॉलिंग के बारे में बात करेंगे। तो बॉलिंग में आपको ऑफ स्पिन जैसे मैंने यहाँ पे सेलेक्ट किया और मैं इसको थोड़ा लेफ्ट में रोकता हूँ और क्लिक कर देता हूँ बॉलिंग पे। यहाँ पे देखो मैंने यहाँ पे इसको लेफ्ट में रोका और जब मैं बॉलिंग पे यहाँ पे क्लिक करूँगा तो रेगुलर वाला यहाँ पे रुक गया है। अब मैं क्या करूँगा, बॉलिंग कहाँ गिराना है, देखो यहाँ पे बॉल दिखाई रही है, तो यहाँ पे आपको बॉलिंग बहुत ही जल्दी सेलेक्ट करना होगा कि कहाँ पे आपको बॉल फेंकना है। जी हाँ, बहुत ही कम टाइम दिया जाता है बॉल सेलेक्ट करने के लिए कि आपको बॉल कहाँ फेंकना है, इस बात का आपको ध्यान रखना है।
फील्डर की अच्छी एफर्ट और बढ़िया थ्रो।
तो अगर आप गलत जगह बॉल फेंकते हैं तो फोर या सिक्स ईजिली मार देंगे।
एक सिंगल, पारी की शुरुआत अच्छे अंदाज में।
तो इस बात का भी आपको ध्यान रखना है कि आपको बॉल कहाँ पे फेंकना है। जैसे मैंने फिर ऑफ स्पिन सेलेक्ट किया और यहाँ पे मैंने लेफ्ट में रोका, अब यहाँ पे बॉल मैं यहाँ पे सेलेक्ट करता हूँ। देखो अब इजली ये तो एक दो रन मार पाएगा इजली यहाँ पे। तो आपको ये ध्यान रखना है कि आपको बॉल कहाँ फेंकना है, कहाँ गिराना है बॉल को।
फील्डर का बढ़िया थ्रो एकदम स्टंप्स के ऊपर।
ये बहुत ही कम टाइम देता है आपको सोचने के लिए, तो इस बात का भी आपको ध्यान रखना है।
एक सिंगल, पारी की शुरुआत अच्छे अंदाज में।
फिर से यहाँ पे मैं ऑफ स्पिन सेलेक्ट कर लेता हूँ और थोड़ा सा लेफ्ट में यहाँ पे बॉल को खींचता हूँ और क्लिक कर देता हूँ। और फिर से बॉल का ऑप्शन आएगा कि हमें कहाँ बॉल फेंकना है यहाँ पे। ओके, नहीं नहीं यहाँ पे तो मार सकता है फोर, नहीं नहीं बच गया, चलो।
गेंद को हल्के से धकेला है मिड विकेट के रीजन में।
ज़्यादा आपको लेग साइड में बॉलिंग नहीं करना है, नहीं तो वो पीछे इजीली सिक्स या फोर मार देते हैं।
फील्डरों के का अच्छा तालमेल, बढ़िया थ्रो, एक रन के साथ स्ट्राइक आउटिंग।
इस बात का आपको ध्यान रखना है। जितना आप ऑफ साइड में रखेंगे बॉल को उतना ही बेहतर होगा आपके लिए। फिर से यहाँ पे मैंने ऑफ स्पिन सेलेक्ट किया और यहाँ देख लीजिए मैंने सत्ताईस रन मारा है दो ओवर में और इनको अट्ठाईस रन मार के जीतना है। तो मैं जीतने तो दूंगा नहीं वैसे। फिर से हम यहाँ बॉल सेलेक्ट करते हैं, मैंने ऑफ स्पिन ही लिया है। ओके, फिर से यहाँ पे एक या दो रन इजीली मिल जाएगा। तो बॉलिंग में आपको ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होने वाला है। और यहाँ पे देखो रनिंग में क्या होता है कि जो यहाँ पर रनिंग में रेड डॉट दिखाई दे रहा है, इसको अगर आप समझते हैं तो ये थ्रो के बारे में होता है।
फील्डर का बढ़िया थ्रो एकदम स्टंप्स के ऊपर। बल्लेबाज की अच्छी सोच, आसानी से प्राप्त हुआ एक रन।
अगर आप थ्रो ग्रीन पे लाकर करते हैं तो बहुत ही अच्छे से थ्रो कर पाएंगे। फिर से मैंने यहाँ पे ऑफ स्पिन सिलेक्ट किया और इसको लेफ्ट में लिया। अब हमें बॉल यहाँ पे फेंकना है। देखो, अरे नहीं नहीं, ये तो मार देगा फोर। देखो मैंने लेग साइड में रखा था और इजीली ये मार दिया फोर। तो ये आपको ध्यान रखना है कि बॉलिंग सिलेक्शन कहाँ पे आपको करना है अच्छे से।
पिक्चर परफेक्ट शॉट।
अगर आपको बॉलिंग अच्छे से आप डालना सीख गए, रन भी बहुत ही कम पड़ेंगे। ऐसा नहीं कि बहुत ज़्यादा पड़ेंगे, थोड़े बहुत पड़ेंगे लेकिन कम पड़ेंगे। जैसे मैंने गलत लाइन पे यहाँ पे बॉल फेंका और मुझे फोर ईजिली पड़ गए। तो इस तरह से आप इस गेम को खेल सकते हैं। देखिए बॉलिंग बहुत ज़्यादा सोचने वाली बात नहीं है, लेकिन बैटिंग बहुत ज़्यादा हार्ड यहाँ पर दिखाई देता है। और यहाँ पर मैं जीत भी गया ईजिली, देखो यहाँ पर, क्योंकि मैंने थोड़ा सा वीडियो को कट कर दिया था।
पांचों उंगलियां मिलके बन जाती है मुट्ठी और यही नेल बाइटिंग मुकाबला था।
और ये थी हमारी आज की वीडियो।
दोनों ही टीम्स की बहुत सारी जद्दोजहद।
I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा और इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए, शेयर करिए।
मैच विनिंग प्रदर्शन, इसी तरह से मैच को किया अपनी टीम के पक्ष में।
और इसके बारे में और भी बहुत सारी वीडियो आने वाली है बैटिंग टिप्स के बारे में, तो इसके लिए आपको चैनल को Subscribe करके रखना होगा।
Man of the match award VK.
तो ये थी हमारी आज की वीडियो। Thanks for watching. Channel को सब्सक्राइब करना मत भूलना।